नमस्कार दोस्तों, हमारे INDIAN FOOTBALL के अंदर कोई दिन ऐसा नहीं जाता जिस दिन नई कंट्रोवर्सी बाहर निकलकर सामने ना आती हो। मुश्किल से दो तीन दिन होते हैं गुजरते हुए, लेकिन तभी एक और नई कंट्रोवर्सी बाहर निकलकर आ जाती है। और भैया इस बार जो मामला हुआ है ना, वो ना काफी बड़ा मामला है। match fixing ये एक ऐसी चीज है जो हमारे INDIAN FOOTBALL की जो रेपुटेशन है ना वर्ल्ड के अंदर, उसको और ज़्यादा ख़राब कर सकती है, जो उसने कुछ हद तक कर भी दी है। क्योंकि अभी रिसेंट में ना दिल्ली की लीग के अंदर एक मैच चल रहा था अभाब एफसी और रेंजर्स एफसी की टीम के बीच, जहां पर टीम चार जीरो से आगे होती है, तो वहीं लास्ट के दस मिनट के अंदर जो टीम चार जीरो से आगे होती है ना अभाब एफसी, वो आखिरी के दस मिनट के अंदर दो ऑन गोल करते हैं और जिस तरीके से अपने ऊपर करते हैं ना, तो उसको देखकर साफ साफ यही लगता है कि भैया सीधा सीधा match fixing है। और भैया इस VIDEO के अंदर ना मैं सिर्फ ये match fixing का इंसिडेंट ही नहीं, मैं इसकी पूरी कहानी bataunga कि ये कब से चलती आ रही है, कौन कर रहा है, कहां से बैठा बैठा कर रहा है और इस चीज के ऊपर अब तक प्रॉपर एक्शन क्यों नहीं लिया गया है। और जिस इंसान का नाम इस match fixing के पीछे आ रहा है ना, वो सिर्फ यहीं तक ही सीमित नहीं है भैया, उसने अच्छे खासे टूर्नामेंट्स के अंदर ये काम किया है। तो अभी सब बताता हूँ एक एक करके। पहले हम यहाँ से नजर डालते हैं कि एक्चुअल में ये चीज कब से चलती आ रही है। तो भाई देखो, इस match fixing की INDIAN FOOTBALL के अंदर कहानी हुई थी सबसे पहले दो हज़ार अठारह में, जब सीबीआई ने इसकी इंक्वायरी बिठाई थी। आई लीग के अंदर मिनर्वा पंजाब की टीम थी, जिनके प्लेयर्स को अप्रोच किया गया था match fixing के लिए। और जब दो हज़ार अठारह के अंदर ये मामला बाहर निकल कर आया, मिनर्वा पंजाब के प्लेयर्स ने बताया, तब सीबीआई ने इसके बारे में एआईएफएफ से बात करी, हमारी INDIAN FOOTBALL federation से, और आगे से हमारी INDIAN FOOTBALL federation कहती है कि इसके ऊपर जल्द से जल्द एक्शन लिया जाएगा और ऐसी कोई भी चीज match fixing से जुड़ी हम नहीं चाहते हमारे INDIAN FOOTBALL के अंदर हो, क्योंकि ये हमारी एक ब्यूटीफुल गेम को खराब करता है। अब ये तो थी दो हज़ार अठारह की कहानी। अब इसके बाद दो हज़ार बाईस में फिर एक बार ये मुद्दा बाहर निकल कर आता है और फिर सीबीआई एक बार जांच करती है आई लीग के अंदर ही। आई लीग के क्लब्स को अप्रोच किया जाता है match fixing के लिए और एक बार फिर सीबीआई जांच बिठाती है INDIAN FOOTBALL federation के साथ, और हमारी INDIAN FOOTBALL federation की तरफ से फिर यही जवाब आता है कि जो भी इस चीज के अंदर इन्वॉल्व है हम उसको नहीं छोड़ेंगे, इस चीज के ऊपर बिल्कुल पूरे तरीके से एक्शन लिया जाएगा। और फिर दो हज़ार तेईस के अंदर वापस से ये रिपोर्ट आती है कि आई लीग्स के पांच क्लब को अप्रोच किया गया है match fixing के लिए। अब आप सोचो तीन साल यानी दो हज़ार अठारह, दो हज़ार बाईस, दो हज़ार तेईस तीनों में एक ही मामला हुआ और फिर एक बार दो हज़ार चौबीस के अंदर फिर यही चीज़ सामने निकल कर आई कि दिल्ली की लीग के अंदर वापस match fixing देखी गई और इस बार तो जीता जागता सबूत था वीडियो के तौर पर। पहले के तीन सालों में ये मामला ज़्यादा इसलिए बाहर नहीं आया क्योंकि वहां पर वीडियो का कोई प्रूफ नहीं था, और इस बार जब ये मैच वही लाइव स्ट्रीम रहा था वहां से लोगों ने इस चीज़ को पकड़ा और इस चीज़ का इस बार ज़्यादा हुआ इसलिए मचा क्योंकि लोगों ने खुद अपनी आंखों से देखा। और अब जब दो हज़ार चौबीस में फिर यही चीज़ निकल कर आई है, लोगों का गुस्सा इस बार ज़्यादा था तो एआईएफएफ ने फटाफट स्ट्रिक्ट एक्शन लिया। अभाब एफसी जो इस चीज़ के अंदर शामिल थी उनको सबसे पहले तो लीग से ही हटा दिया गया और अब AIFF इसके ऊपर पूरी जांच कर रही है। क्योंकि भैया देखो सीधी सीधी बात है, इन लीग्स का जो स्पॉन्सर है ना वो बैटिंग कंपनीज है, और इस चीज का जिक्र रंजीत बजाज जी ने भी अपने ट्वीट पर किया था कि बैटिंग कंपनीज इन लीग को चला रही है, तो यहाँ पर match fixing सीधा सीधा अच्छे खासे लेवल पर हो रही है। और अब आप सोच रहे होगे कि यार ऐसा कौन हो सकता है कि हमारी इंडियन लीग्स के अंदर आके match fixing कर रहा है। तो भैया देखो 2018, 2022, 2023 और 2024, इन चारों सालों में एक ही कॉमन नाम है। यहाँ पर सिंगापुर बेस का ये आदमी है जिसके ऊपर एक बार 2018 या 2022 में पहले भी आर्टिकल आ चुका है टाइम्स ऑफ इंडिया की तरफ से। आप अपने यहाँ पर सामने पढ़ सकते हो, यहाँ पर सीधा सीधा लिखा है सिंगापुर बेस का ये आदमी है जो इंडियन लीग्स के अंदर और भी मल्टीपल लीग्स के अंदर match fixing कर रहा है। और आप यहाँ पर एक बार नीचे नजर डालोगे तो किन किन टूर्नामेंट्स के अंदर इनका हाथ रह चुका है। तो भैया देखो ओलंपिक्स के अंदर भी रह चुका है, अफ्रीकन कप्स के अंदर भी रह चुका है, वर्ल्ड कप क्वालिफायर्स के अंदर भी रह चुका है और वुमेन्स वर्ल्ड कप के अंदर भी रह चुका है। और ऊपर से हमारी स्टेट लीग्स और हमारे यूथ प्लेयर्स इस चीज का हिस्सा भी बन रहे हैं अपने करियर के बारे में ना सोचकर। और ये जो चीज है ना, ये सिर्फ दिल्ली के अंदर नहीं, ये काफी सारे स्टेट्स हैं जिनकी लीग की यही कहानी है। गोवा की जो प्रो लीग चलती थी वहां पर भी ये मामला सामने निकल कर आया था और वहां के 5 मैचों को रेड फ्लैग किया गया था, जिनके अंदर साफ साफ ये देखा गया था कि match fixing शामिल हो सकती है। तो अब आप यहाँ से ये पूरा बैकग्राउंड देखकर तो यही समझ गए होंगे कि यार ये मामला कब से चलता आ रहा है और अब जाकर ये मामला क्यों हाईलाइट हुआ, क्योंकि वीडियो इस बार हमारे सामने थी। क्योंकि भाई देखो अगर हम हमारे Indian football federation की बात करें ना, तो एक्शन तो ये काफी पहले से ही लेते आ रहे हैं, 2018, 2022, 2023। अब हुआ क्या उस एक्शन का, 2024 के अंदर वापस एक स्टेट लीग के अंदर हमें ये चीज देखने को मिली। तो यहां से यार आप सोच सकते हो अगर कोई एक फेडरेशन बार बार किसी चीज के ऊपर एक्शन ले रहा है लेकिन उसके बावजूद वही चीज बार बार हुए जा रही है, तो ये किस तरीके का एक्शन है, ये तो मेरी खैर समझ से बाहर है। क्योंकि अभी हमारी Indian football federation की तरफ से करंट में रिपोर्ट्स दी आई थी। सबसे पहले तो इन्होंने अबाब एफसी की टीम को लीग से ही हटा दिया, अब पूरी लीग को ये रेडार पर लेके चल रहे हैं, पूरे अच्छे तरीके से वहां पर छानबीन कर रहे हैं। और हमारे Indian football के प्रेसिडेंट कल्याण चौबे जी ने भी फैंस से ये बोला है कि मैं सारे फैंस को आश्वासन दिलाता हूं कि हम अपनी इस ब्यूटीफुल गेम को खराब नहीं होने देंगे किसी भी तरीके की match fixing के चलते। क्योंकि कल ही रात अभी Indian football की पेज की तरफ से ये अपडेट आता है कि हमारी AIFF की कमेटी के बीच रात में एक बहुत ही अर्जेंट मीटिंग बैठी है इस match fixing के चलते, जिस मीटिंग के अंदर इस पूरे क्राइटेरिया को अच्छे तरीके से देखा जाएगा कि आखिर में इसके पीछे किसका हाथ है, कौन-कौन इसके अंदर शामिल है, और इस पूरी लीग को अभी अच्छे तरीके से छानबीन करी जाएगी कि एक्चुअल में सिर्फ एक मैच नहीं और भी ऐसे काफी सारे मैचेस हो सकते हैं जिनके अंदर ये चीज देखी गई हो। क्योंकि भाई देखो ये match fixing ही ऐसी चीज नहीं है जिसको Indian football के अंदर देखा गया हो, इसके अलावा भी और कुछ ऐसी चीजें हैं जैसे प्लेयर्स के अंदर एज फ्रॉड का मामला और प्लेयर्स से ये बोलना कि आप हमें पैसे दो हम आपको अपनी टीम के अंदर खेलने का मौका देंगे। वो क्यों मैं कह रहा हूँ, क्योंकि एक त्रिपुरा का खिलाड़ी था आयुष जमातिया, जिसको एज फ्रॉड के चलते हमारी Indian football federation ने 4 साल के लिए बैन कर दिया। और सिर्फ इतना ही नहीं, ये कहानी 2023 के अंदर सुब्रोतो कप में भी देखी गई थी, जिसमें से जब एक उनतीस खिलाड़ियों की एज का टेस्ट हुआ तो जिसके अंदर 69% ऐसे खिलाड़ी थे जो उस एज टेस्ट के मामले में फेल हुए थे। और जो मैं बात कर रहा था कि क्लब्स की तरफ से ऐसा आता है कि आप हमें पैसे दो, हम आपको अपनी टीम के अंदर खिलाएंगे, तो ये एक स्टोरी डाली गई थी जहां पर साफ साफ बोला गया था कि pay and play for our team, कि भाई आप हमें पैसे दो, हम आपको अपनी टीम से खेलने का मौका देंगे। तो ये सब चीजें भी चलती आ रही है हमारी INDIAN FOOTBALL के अंदर। क्योंकि भाई देखो, मैं अपनी तरफ से ये मानता हूँ अभी हमारे इंडिया के अंदर football का जो पूरा सिस्टम है ना, वहां पर अभी क्लब्स उतने अच्छे लेवल पर नहीं है कि उनको प्रॉफिट जनरेट हो अपने क्लब्स के चलते। तो सिर्फ इस रीजन की वजह से मुझे ऐसा लगता है कि क्लब्स को ऐसे रास्ते अपनाने पड़ते हैं कि खिलाड़ियों को बोला जाए कि आप हमें पैसे दो, हम आपको अपनी टीम के अंदर खिलाएंगे, या फिर match fixing जैसी चीजों के अंदर उनको मजबूरन जाना पड़ता है। क्योंकि भाई देखो, ये तो फिर भी स्टेट लीग्स हैं। आईएसएल के क्लब्स तक ने ये रिपोर्ट किया है कि उनको अच्छा खासा लॉस होता है। बेंगलुरु एफसी के ओनर पार्थ जिंदल ने ये बोला कि हमें आईएसएल के अंदर हर साल 20 से 30 करोड़ का लॉस होता है, जो कि आईपीएल के अंदर 10 गुना ज्यादा बढ़ जाता है प्रॉफिट के मामले में। तो अब आप सोच सकते हो कि इतने बड़े-बड़े क्लब्स जिनके इतने अच्छे खासे ओनर हैं, वही आईएसएल के अंदर अगर लॉस में चल रहे हैं, तो ये तो फिर भी स्टेट लीग के क्लब्स हैं, आई लीग के क्लब्स हैं जिनको प्रॉफिट चाहिए। अब जब प्रॉफिट कहीं से नहीं निकलेगा तो उनको ऐसे दूसरे रास्तों पर ही जाना पड़ेगा। और ये पता है जितने भी सिनेरियो हो रहे हैं ना, ये हमारी INDIAN FOOTBALL के लिए पता है क्या मीन करते हैं, ये कहीं ना कहीं ना हमारी इमेज डाउन कर रहे हैं। क्योंकि अच्छे खासे जो वर्ल्ड के अंदर football के पेजेस है ना, वहां पर INDIAN FOOTBALL की मॉकरी करी जा रही है। यहाँ पर पोस्ट डाले जा रहे हैं कि ये है एक्चुअल में INDIAN FOOTBALL, जहां पर ऐसी चीजें देखने को मिल रही है जो आप अपने सामने भी देख सकते हो। ये सब मॉकरी हमने AFC asian cup के खराब परफॉर्मेंस के बाद भी देखी थी, और अब जो ये स्टेट लीग का मामला सामने आया है ये हमें अब भी देखने को मिल रही है। और इसके साथ साथ लोग ये सोचने पर मजबूर है कि एक इंडिया जैसी कंट्री जो football में अभी डेवलप होना चाहती है, अपने आप को अच्छा करना चाहती है, उनकी ही स्टेट लीग्स के अंदर, सेकंड डिवीजन लीग्स के अंदर अगर ये सब चीज़ें चलती रहेंगी तो वो कैसे अपने आप को डेवलप करेंगे, उनके यूथ प्लेयर्स ही इस चीज़ का हिस्सा बनेंगे तो वो कैसे अपने करियर को डेवलप करेंगे। तो ऑल राइट गाइस यार, आज की वीडियो में बस इतना ही। आपकी क्या ओपिनियन है इस मामले पर कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। और अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना ताकि आगे की वीडियोस आपके पास आती रहे। तब तक मिलते हैं अगली वीडियो में अगली कहानी के साथ। जय हिंद।